सो हेलो फ्रेंड, मेरा नाम है तंजीम और आप देख रहे हैं Tanu Superstar. सबसे पहले आप ये ऐड देख लीजिए। आपने ये ऐड कभी ना कभी तो देखा होगा इंस्टाग्राम, फेसबुक, यूट्यूब वगैरह पे। सो भाई इस ऐड में कील ठोकने वाली गन है जो कि लोहे तक को फाड़ दे रही है। कहाँ हम पुराने जमाने में पड़े हुए हैमर से कील ठोकते हैं, तो भाई वो सारे जमाने चले गए हो गए पुराने। क्या फ्रेंड इस ऐड पर विश्वास करना चाहिए या नहीं, और रियलिटी में ये कैसा काम करती है, इसको भी दिखाते हैं आपको। तो चलिए फ्रेंड इसको भी ऑर्डर कर लेते हैं। तो यहाँ देखिए फ्रेंड, ये आ गई हमारे पास गन। तो चलिए फ्रेंड अब इस बॉक्स का करते हैं हम ऑपरेशन। यहाँ पर देख लीजिए ये आ गई भाई गन और इसके साथ में भाई ये कुछ कील मिल गई है, ठीक है। बस ये दो चीजें मिलती हैं इसमें। पॉलीथीन से बाहर निकालते हैं। पैकिंग काफी बढ़िया है गाइस। और यहाँ पर ये है कील, यहाँ पर आप देख सकते हैं कीलों की तादाद। तो चलिए बाहर निकाल लेता हूँ। तो ये देखिए गाइस। फ्रेंड अगर आप मेरे सब्सक्राइबर तो आपको पता भी होगा कि इसका वीडियो मैं पहले भी बना चुका हूं। तो आप सोचते होंगे गाइस कि दोबारा ये वीडियो मैं क्यों लेके आया हूं, तो भाई इसका भी एक रीजन है। उसमें बहुत सारे कमेंट मेरे को आ रहे थे, भाई आपने ये नहीं दिखाया कि अगर हम आधी कील ठोकनी चाहें बॉल में तो हम किस तरीके से ठोकेंगे। गन से ठोकते हैं तो पूरी कील अंदर बैठ जाती है, आधी कील किस तरीके से ठोकेंगे। तो भाई आज सब कुछ बताऊंगा। तो पहले तो मैं ये इसकी कील काउंट करता हूँ भाई कितनी मिल जाती है इसमें। फ्रेंड हमने नेल्स को काउंट कर लिया, इसमें हमें 50 नेल्स मिल गए हैं। कील के अंदर बारूद भरा हुआ है। और इनके साइज की बात करूं गाइस तो लगभग भाई एक इंच का साइज है। ये पूरा तो जो है वो डेढ़ इंच है, कुछ भाग जो है वो प्लास्टिक का है, ठीक है। और जो प्लास्टिक है भाई वो तो अलग हो जाएगा। कील पूरी हमने अंदर डाल दी इसके और हम यहाँ पर इस तरीके से रख देंगे, ठीक है। अब हमको क्या करना है, इसमें कोई ट्रिगर नहीं है, कुछ भी नहीं है, सिर्फ करना क्या आपको इसको दबाना है। और ऐसा भी नहीं है गाइस कि आप हल्के से दबाएंगे तो इसमें कील ठुक जाएगी, आपको जो है थोड़ा सा प्रेशर देके दबाना झटके से, ठीक है, ऐसे करके, ठीक है। यहाँ पर मिल जाएगी आपको एक रॉड। अब ये काम किस तरीके से करता है, ये है इसके आगे की नोजल जो कि यहाँ पर फिट होने वाली है, ठीक है। इसके बाद इसको कस दिया, ठीक है। रॉड देख ली आपने। अब ये देखिए काम किस तरीके से करता है। कील जो है इसके अंदर आपको बिठाना है पूरी, ठीक है। अगर हम ठोकेंगे इस तरीके से इसको तो ये बारूद जो है ब्लास्ट होता है। जब ये इस नोजल के अंदर ब्लास्ट होता है तो भाई इसमें कहीं गैस निकलने की कोई जगह तो होती नहीं है, वो सारी गैस इस नाल के थ्रू निकलती है, ठीक है। और जब इसमें प्रेशर पड़ता है तो ये कील जो है वो लोहा भी फाड़ देती है। बस यही इसका सिद्धांत होता है। सारे लोग कमेंट कर रहे थे कि भाई अगर हमको आधी कील ठोकनी है तो किस तरीके से हम ठोकेंगे, तो ये भी मैं आपको बता देता हूँ। अब फ्रेंड इसमें यहाँ देखिए ये गियर मिल जाते हैं, ठीक है। ये गियर कैसे काम करते हैं, जितने स्क्रू हम खोलते रहेंगे भाई उतनी पावर इसकी कम होती रहेगी और जितने स्क्रू इसमें कसते रहेंगे उतनी इसकी पावर बढ़ जाएगी। तो अभी जो है ये फुल पर सेट है और अगर हमको इसकी पावर कम करनी है हम सिंपली जो है इसका स्क्रू खोल लेंगे। तो 100% पावर पर ट्राई करेंगे, फिर उसके बाद भाई लो पावर करेंगे, इसकी आधी कील भी ठोकेंगे, पौन कील भी ठोकेंगे, ठीक है। तो चलिए अब इसको ट्राई कर लेते हैं, देखते हैं भाई क्या ये लोहा फाड़ देगी। तो चलिए फ्रेंड पहले तो देखते हैं भाई सबसे सिंपल काम। यहाँ पर देखिए ये बॉल है, बॉल में तो आराम से ही कील चली जाएगी अंदर, ठीक है। तो यहाँ देखिए मैं सिर्फ इसको दबाऊंगा, ठीक है, उसके बाद नेल अंदर। ओ हो हो, आसपास की दीवार भी फट गई, इतना तगड़ा धमाका हुआ और सीधे अंदर, और स्मेल काफ़ी बुरी आ रही। तो जैसे कि मैंने बोला था प्लास्टिक का जितना ही भाग है वो बाहर आ जाएगा, तो जितना भी बारूद था वो तो भाई ब्लास्ट हो चुका है और कील अंदर। तो यहाँ देखिए फ्रेंड ये है लोहे का गेट और यहाँ पर आप देख सकते हैं ये भाई कितनी लेयर है, एक, इसके नीचे दो, तो ये काफ़ी तगड़ा लोहा यहाँ पर हो जाता है, थिकनेस काफ़ी ज़्यादा है। यहाँ पर हम ठोक के देखते हैं, ये देखिए नेल मैंने इसमें लगा लिया है और अब देखना भाई क्या रहता है, ठीक है। अब मैं इसको दबाता हूँ, थ्री। ओ भाई साहब यहाँ पर आप देख सकते हैं और धुआं देख सकते हैं और पूरी कील अंदर घुस गई है। ओ भाई गर्म भी हो गया ये। भाई सफाई देखिए काम में कितनी बढ़िया कीलें ठोक रहा हूँ मैं। और अंदर नाल की हालत में दिखाऊं तो ओ भाई नाल इसकी गर्म पड़ चुकी है और यहाँ पर देख लीजिए धुआं धुआं हो गया, सब काला पड़ गया। तो यहाँ देखिए फ्रेंड अब बारी है थोड़ा हार्ड लोहे की, ठीक है। ये है एंगल, यहाँ पर आप देख सकते हैं, थोड़ा सा इधर दिखाओ कैमरामैन, ये है एक लोहे का एंगल, तो इसकी थिकनेस आप देख सकते हैं, ठीक है। तो इसमें हम ठोक के देखेंगे और यहाँ पर देखिए ये हमने नट कस रखे हैं, ये लिंटर पे हमने ये सोलर पैनल लगाया हुआ है, ठीक है। तो हमने ये नट कसे थे, तो क्या हम इसके द्वारा इसको रोक सकते थे, ठीक है। तो चलिए इसमें भी हम ठोक के देखते हैं भाई, वन टू थ्री। तो ये देखिए सब कुछ आपके सामने है, लोहा फाड़ के एंड लिंटर भी फाड़ दिया भाई और सीधे कील अंदर बैठ गई है, ठीक है। तो हम इसके द्वारा भी इसको रोक सकते हैं और इसकी मजबूती भाई काफ़ी है, ठीक है। पूरे तरीके से ये कील अंदर सेट हो गई है। अगर हमको आधी कील ठोकनी है तो हमको क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले मैं आपको दिखा दूं। यहाँ पर ये देखिए ये स्क्रू है, इनमें से हम एक स्क्रू को खोल लेंगे, उसके बाद ट्राई करेंगे कील कितनी अंदर जा रही है। अगर फिर भी अंदर जाती है तो हम इसके और स्क्रू को खोलेंगे। हालांकि इसमें एलेंकी की ज़रूरत पड़ेगी आपको, बट एलेंकी हमारे पास है नहीं, हम प्लायर का यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। तो एक स्क्रू हमने यहाँ से निकाल लिया, ठीक है। तो चलिए अब फिट करते हैं इसको। अरे मर गया फ्रेंड, धमाका बहुत तगड़ा होता है, मेरे कान में <laughs> सीटी बोल रही, सारा कुछ सुनाई नहीं दे रहा यार। देख लिया फ्रेंड, एक स्क्रू खोलने पर भी कील पूरी अंदर जा रही है, ठीक है। तो अभी हम थोड़ा एक आध स्क्रू और खोल के देखते हैं इसका। तो यहाँ देखिए ये दोनों स्क्रू हमने खोल लिए हैं यहाँ से, ठीक है। अब हम इसको ट्राई करते हैं। तो चलिए फ्रेंड आपकी थोड़ा दूर से ही ट्राई करता हूँ, ठीक है। वन टू, ओ भाई फिर से पूरी बैठी कील यार। तो यहाँ देखिए फ्रेंड, मतलब थोड़ा सा फर्क पड़ा है, ठीक है, पूरी तो नहीं गई है कील अंदर। तो चलिए फ्रेंड हम इसके सारे ही स्क्रू खोल लेते हैं। इसमें चार स्क्रू हैं। अब इसमें एयर अच्छे से पास हो जाएगी, थोड़ी बहुत एयर कील की तरफ फोर्स लगाएगी, ठीक है। अब देखते हैं भाई कि आधी कील ठुकेगी या नहीं। चलिए वन टू, ओके, तो यहाँ देखिए फ्रेंड, आपकी आधी कील ठुकी है, ठीक है। तो मैं इसको पहले निकाल के आपको दिखा दूं, आधी से थोड़ी ज़्यादा ही ठुकी है, यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है। कोई चीज़ टांगना है, मिरर टांगना है या फिर इतनी कील का इस्तेमाल करना भाई, तो आप इस तरीके से कर सकते हैं। मतलब आपको चारों स्क्रू इसके खोलना पड़ेंगे तब इसकी पावर कम कर पाएंगे, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड, अब थोड़ा सा हार्ड लोहे में आपको इसको चेक करके दिखाते हैं। तो ये है ट्रैक्टर का बम्पर, यहाँ पर आप देख सकते हैं इसकी थिकनेस काफ़ी ज़्यादा है। ये देख लीजिए फ्रेंड, अगर ये इसको पार कर देता है भाई, ये मटेरियल काफ़ी हार्ड होता है, ठीक है। तो चलिए अब हम इसमें ट्राई कर लेते हैं। वन टू, तो यहाँ पर देख सकते हैं फ्रेंड कितना अंदर गया है कील। अभी मैं आपको दिखा दूं, कील पार हो चुकी है बट पूरे तरीके से अंदर नहीं गई है, ये पूरे तरीके से पार हुई है। अगर मेरी तरफ से थोड़ा सा फोर्स और लगता तो ये कील पूरी अंदर बैठ जाती। तो देखा फ्रेंड इसने कैसा काम किया, मैंने सारा कुछ आपको लाइव दिखाया है। और फ्रेंड बहुत सारे लोग ये सोचते हैं कि भाई ये हार्मफुल है। फ्रेंड ये बिल्कुल भी हार्मफुल नहीं है आपके लिए। वो किस तरीके से आप सोच रहे हो कि अगर हम इसमें नेल डाल देंगे, ये हम किसी की तरफ ऐसे कर, कर देंगे तो ये नेल जो है दूसरे बंदे घुस जाएगी, ऐसा नहीं है गाइस। और जब हम किसी चीज पर इसको रखेंगे तभी ये काम करेगा, और ऐसे तो भाई ये काम नहीं करेगा। ऐसे हम इसको ऐसे ट्राई करेंगे, यहाँ पर देख लीजिए, ऐसे ट्राई करूंगा गाइस तो ये कील निकल जाएगी, ठीक है। चाहे मैं कितनी भी जोर से ट्राई करूं, जब तक इसके आगे से सपोर्ट नहीं मिलेगी तब तक ये काम नहीं करेगी, ठीक है। तो ये हार्मफुल नहीं है, किसी भी व्यक्ति को ये चोट नहीं पहुंचाएगी, ठीक है फ्रेंड। अब फ्रेंड बात करते हैं क्या हम नॉर्मल कील इसके साथ यूज़ कर सकते हैं, तो भाई बिल्कुल नहीं कर सकते, क्योंकि ये कील अलग आती है, इसमें बारूद होता है, वही ब्लास्ट होता है, उसी से इसका प्रेशर बनता है, उसी से कील अंदर जाती है। तो आप नॉर्मल कील इसमें यूज़ नहीं कर सकते। भाई आप सामने इधर देख सकते हैं 50 किलो का प्राइस जो है वो 399 है, तो एक कील लगभग 8 या 10 रुपए की पड़ जाएगी, ठीक है। तो कील भी काफ़ी महंगी है, लेने को हर कोई ले सकता है। ये एक कील खर्च करने के लिए भाई जिगरा चाहिए, 10 रुपए खर्च करने का जिगरा चाहिए, ठीक है। बात करूँ इसके प्राइस की तो ये मेरे को 999 का पड़ गया है, जिसमें मुझे 50 नेल मिल गए हैं और ये गन मिल गई है, ठीक है। तो नौ सौ निन्यानवे रुपए में भाई सौदा बुरा नहीं है, उसके बाद किलो का ही खर्चा रह जाएगा। तो इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से जाके आप इसको इजीली परचेज कर सकते हैं। सो I hope guys आपको वीडियो पसंद आई हो, वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दीजिए इजाजत, धन्यवाद, thank you, bye bye.